नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शबी उमीद करते हैं कि बगवान भुलेनात की शिर्बाशी आप शबी बहुत अच्छ होंगी दोसों आप शबी को बता दी कि अब चाहे कोई कितना भी जोर क्यों ना लगा ली लेकिन अब आपके शफलता की घाड़ी को कोई रोक नहीं शकता जिहां दोसों, क्योंकि आप शबी को बता दें, कि अब आपका वह शमय दोबारा शे लोट कर आने वाले हैं, जिहां दोसों, हम आप शबी को बता दें, कि आप यह बाद जानते हैं, कि भगवान हमेशा अच्छे करम वाले को अच्छा ही फल देते हैं, भले ही थोड़ा उनक जुनकाल में देरी होती है लेकिन दोस्तों उनकी शाथ ना इंशाफी नहीं होता जिहां दोस्तों अगर आप पिछले शमय कोई गलती किये थे पिछले शमय आपने कोई एशी गलती से कार कर दिये थे जिनका परिणाम आपको पिछले शमय बहुती बुरा मिला था लेकिन दो अब आपको बहुत अच्छे फल मिलने वाले हैं जिने शुनकर आपके भी होस उड़ जाएंगी जिहा दोसों और जो दुश्मन आपके पीट पीछे कहा करते थे दोसों अब उनके फिजोन काल में उन्हें पता चल जाएगा कि वक्त फिर शियापका लौट कराने वाला है जिहा दोसों इसलिए दोसों आप शिया अनुरोद करेंगी कि आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और शुरूश लेकर पंत तक ध्यांश दिखीगा क्यों दोसों आप शिवी को बता दें कि आज की इस वीडियो में जो जनकारी आपको मिलने वाली है दोसों इन्हें पाकर आप शिवी का जीवन पूरी तरह बदल जाएगा जिहां दोसों आप जो चीद चाहते हैं दोसों वे शबी चीजें आपको प्राप्त होने वाली है इस वीडियो में आपको शफलता के वह चावी मिलेगी जिनें पाकर आप पूरे गाउं शमाज में आपना नाम को रोशन कर शकते हैं आपके ही नाम के चर्चे हर जगह होंगे जिया दोसों आप शुभी को बता दें कि अब आपके कुंडली की जो सित्य है वो बदलने वाली है जिया दोसों और ये शारा का शारा आपके अच्छे करमों का ही फल है जो कि आपके कुंडली में चुभी ग्रादों से वो शमाप्त होने वाले ही और आपके कुड़िले में अच्छτι शुभियों का निर्मान होने वाले ही जिनके कारण आपकी जुनकाल में आने वाले श्मय में आपको बहुत ही बड़े बड़े लाब मिलने वाले हैं कौन-कौन से लाब मिलेंगे कौन-कौन से बड़ी कुछकब्रियां अब आपको आने वाले शमय में मिलने वाले है दोस्तों इनिश्की बहुती शटिक जनकारी हंडेट परशन से टिक भषवानी आज के इस वीडियो में हम आप शिभी को देने वाले ही इसलिए दोस्तों आप शिभी से कहते हैं कि शमय निकाल कर आज इस वीडियो को अगर आप अंत तक देख लेंगे तो आपके शमय की बरबादी नहीं होगी और आपकी जुनकाल पूरी तरह शफल हो जाएगा जो भी कारियों में बिगन बदाएं आती थी दोस्तों वे शिभी खत्म हो जाएंगी जिया दोसों आप शिभी को बता दे कि दोस्तों अब आपके कुंडली में नया की देप्ता भगवान शिनदेव का नजर पड़ चुका है अब आपके एक उंडिली का भी इंशाब होने वाला है दोस्वों आने वाली शमय में आपको कौन-कौन से बड़ी खुशकबरियां कौन-कौन से बड़ी शुब अवशर मिलने वाले हैं दोस्वों बात करते हैं दोस्वें वैज वीडियो को एक और शलाक जरूर करें ए और शम्शमय में आपका विशेश योगदान रहेगा शमाज में और परिवार में आपका मान स्रमान भी यश में बढ़ेगा राजनिती से जुड़े लोगों को यश में कोई महत्पुन उपलगदे भी हाशिल होने की सभावना बन रही है जो कि आपके लिए बहुत थी महत्पुन शावध होंगी दोस्तों इस यश में अगर आप कि यश में धन शमजदी निवेज बहुत ही आपको सोच शमज़कर विचार करके इनमें निदले लेना चाहिए यह आपके लिए बैतर होंगे और इसको प्राहत दोस्तों आपको बता दे किसी को पेशा यश में उधार ना दे क्योंकि दोस्तों रुक रुक कर वापस मिलने कि शभाना बन रही है इसलिए दोस्तों यश में आप इन जंजट में ना पड़े यह आपके भोईश के लिए बैतर होंगे और इसको पराहत दोस्तों इस आपके लिए आपको बता दे कि बहुत तेक शुकों की प्राप्ती के लिए जो भी आप यश में पिछले समय में में याशम में शफल हों और इने में आपको अच्छी छबलता प्राप्तinkaु करने के लिए परिवार और मित्रों का भी कि यत्मी आपको शात प्राप्त होगा और दोस्तों, खुद के जीवन को और बहतरीन बनाने का प्रेतना आपके दोवरा यश्मी किये भी जा सकते हैं, जो कि आपके आगे चलकर बहुती लाबगारी शाब्द होंगे और इसको ब्राहत दोस्तों यश्मी आपके लिए उसे मोंगे आपको बता दें कि किसी नजीदिकी मित्र की शला आपको अपने किसी विश्यस कारियों को पूरी करने में शायक शाब्द होंगे तो येश में मित्रों की शला भी आप ले शकते हैं ये आपके लिए उत्तम शामित होंगे और कुछ समय से चल रही जो है स्रवाज समंदी परिशानी भी येश में उनमें शुधार आएगा दोस्तों आपको बता दें कि आप दोबारा अपने वेक्तिकत कारियों के प्रति ये अपने ध्यान को केंद्रित कर पाएंगे जो कि आपके लिए आच्छा शामित होगा और इसके प्रांद दोस्तों ये किसी के साथ भी वेक्त के बाद बाद में ना उल्जन के शाथ ये आपके लिए बैतर होंगे क्योंकि दोस्तों आपको बताते हैं कि इसकी वजश्य आप अब के मान्ःमान पर ही आचा सकती है या पिर आपकी मान हाने हो सकती है तो यह में का भी आपको ध्यान एक कि विए स्हस्तित है आपको इन पर अन्कूछ लगाना चाहिए तो फिद्ध्यार्थी चाहिए रहेंगी तो कोशिश करें क्योंकि दोस्तों यह लप्रवाई आपके वहिश के लिए बहुत ही नकात्मक शाविद होंगे और इसके उपरां दोस्तों यह श्मय आपको बता दें कि आपके बारे में गोपनी बात किसी और को पता चलने के विज़शी आपको तकलिप का शामना भी यह श्मय ये ये इसमेश होशकता है इसलिए इनसे दूर रहें ये आपके लिए बहुत ही बहुत भेस शाम होंगे और इसकी प्रांत दोस्तों यह श्मय समय है आपको बता आपके सबी कारियों में शफलता आपको दिलाने वाली है परिवार में भी दोस्तों उच्छी दौएस्ता बनाए रखने के लिए आपके जो काईदे कानून है वह आश्मे आप बनाएंगे और इसमे आप अच्छी काव्यावी हासिल करेंगे घर के महौर को भी आप आपको बता दें कि कोई महतपुर नेले लेते शमय असमंजच इसी इस्थिती भी उत्तपन हो शक्ती है इसलिए दोस्तों यह नेले लेते शमय किसी से बात ना करें दोस्तों पर अपिर मेडिटेशन करना आपकी मानश्य इस्तिती को इस तिर बनाएगा तो इने पर ज़र द्यान दें किसी भी परकार के लेंदिन या फिर उधार देने की पर्विरति शियस में बचें क्योंकि दोस्तों वाप्श्य की शमाना बहुत ही कम नजला रही है और इसकी उप्राण दोस्तों यह आपको बता दें कि अभी तक आप अपनी योजना पर टिके रहकर जो भी दोस्तों उन्हीं बातों को वास्ते उता का शौरूफ देने के लिए आप यह में सफल भी रहेंगे फिर भी दोस्तों आपके अंदर और डिश्रीपली लाने की आपको उश्यक्ता होगी आपको बता दें कि शमाद योग तरिके शेयर रखने किसी के साथ जगड़े को खत् अपने शम्मनों को और अधिक मजूद करें दोस्तों आपको बता दें कि यह शम्मन आपके लिए उन्नति का कारक बनेगे आपके नए मार्गों को यह खोलने वाले हैं दोस्तों इन पर भी द्यान दें लेकिन अपने विरोधियों शेयर में आपको शावधन रहनी की आश् आपको पचना चाहिए आपने वाने पर शेम रखना चाहिए अपने गुष्चे पर आपको नीन्तरन रखना चाहिए थाज जाकर दोस्तों आप अपनी कारियों में अपने ध्यान को करेंदर कर पाएंगे तो इन बातों को जो है ध्यान में जरू रखेगा अगर लोन लेने की युजनाब बन रही है तो दोस्तों उस पर अच्छे तरह से सोच विजार भी आप कर लें किसी के व्यक्तिकत मामले में हस्तुब हो रहा है और दोस्तों अभी तक पस्तेदे भी पूरी तरह आपके पक्ष में नहीं आई थी इसलिए दोस्तों मेहनत करते रहें जीवन की नई शुरुआत करने का आपको इसमें मौका मिल रहा है जिसका पूरा फाइदा उठाने की यश्में आपको कोशिच करना चाहिए आपके यश्में दूर होंगी जिसे दोस्तों यश्में आपका मन भी खुश रहेगा और आपकी किरेट को लेकर बात करें अर्थाथ आपके वह शाय की तो दोस्तों यश्में कारीश चेतर में कोई भी महतपुन भेचला लेते इसमें घर की वरिश रदस्रों की शलाह वह ये शलाह आपके लिए महत्पुन शावित होंगे निश्य दिए आपको उचित मार्क दस्टन मिलेगा किसी उल्जेवे शरकारी काम में शफलता की उम्मिद भी यश्माई बन रही है विद्यार्थियों को भी किसी विवागी परिश्चा में मनुकुल परिणाम यश्माई हा थोड़ी तंग ही रहेगी लेकिन दोस्तों किसी पार्टी दोबरा उचित और भी यश्मे आपको मिल सकता है जल्द ही प्रिशानी आपका दूर होंगी तो यश्मे ध्यारी का दामन आपको थामे रखना है नोगरी परिशा व्यक्ति भी अपने किसी लक्ष को हासिल करने मे में सक्चम रहेंगे जिन से आपका महल थोड़ा सा खुश निमाबी रहेगा और इसके प्राहण दोस्तों में आपके खेरेट के लिए आपके वायवशाह के लिए आपको बता दें कि दुस्तों सरकारी शवारत लोगों को कोई वी सेस्ट ऑथरटी में मिल सकती है जिसे पर्णी सब्सक्रांटोस में अगर आपके लिए बात करें आथा ताट आपके पारिवरिक जिवन की दुद्रेश में परिवार के शाथ हास परियास व्पिर मरंजन में खुश्टे में वय्याकितीट होगा और दोस्तों शवष भी में आप से श्वन हरा पिर पियार श्में बना रहेगा और इसके प्रादों से एश्व में आपके लब लाइब के लिए आपके पारिवरिक जीवन के लिए आपको बता दें कि परिवार में भी आपसे स्योग और फिर बहतरी समाज़ेश बना रहेगा घर के बड़े बुजिरों का शिरवाद वापिशने परिवार को जोड़कर रखेगा जो कि आपके लिए बहुती महत्पुर्ण शावित होंगी और इसे दुस्तों आप परिवार के शाथ अनुदित मोड में भी रहेंगे और परिवार के शाथ समय भी वह इत्यत करेंगी पति पत्री का आपसी समाज़ेश भी इसमें महतुर बना रहेगा प्रेम शमनों में भी और अधिक शमें नई दिकियां आने वाली है अगर आपका प्रेम शमन पहरे से टूटा हुआ है तो दोस्तों ये आप कोसिस कर सकते हैं ये आपके लिए बैतर होंगे और इसको प्राहत दोस्तों आपको बता दें कि लोग ट्रोनिक्स उपकरनों अत् योग बहुत ही शावधनी प्रुवक करें क्योंकि दोस्तों ये शमे क्राओं की स्थितिक के खारण चोड़ लगने की यशन का बन रही है तो ये शमे शावधनी आपको ब्रतनियों होंगी